दोस्त, अगर आप google chrome इस्तेमाल कर रहे हो ना तो ज़रा सोच लो। और मैं तो अपनी देख रहा हूं कि मैं अपने बहुत सारे डिवाइसेस से google chrome को हटाने वाला हूं, क्योंकि google chrome में 30 से ज़्यादा, 30 से ज़्यादा वल्नरेबिलिटी रिपोर्ट हुई है गूगल के ब्लॉग पोस्ट में, जिसमें से 7 वल्नरेबिलिटी यानी कि 7 ऐसी कमियां जिससे आप हैक हो सकते हो, वो हाई लेवल की रिपोर्ट की गई है। खुद भारत की CERT IN नोडल एजेंसी, जो कि साइबर सिक्योरिटी और लोगों की साइबर सुरक्षा के लिए रिस्पॉन्सिबल है, एक अथॉरिटी है गवर्नमेंट की, उसने खुद ये एडवाइजरी जारी की है कि अगर आप google chrome इस्तेमाल कर रहे हो और वर्जन 101.0.4951.41 से अगर कम है आपका, मतलब साधारण भाषा में कहें कि google chrome अपग्रेड नहीं किया आपने, या आपके फ़ोन में ऑटोमेटिक अपग्रेड नहीं लगा हुआ है एप्लीकेशन का, या आपके कंप्यूटर में या लैपटॉप में किसी भी नहीं किया, तो भाई उसको अभी के अभी अपग्रेड कर लो। 7 वल्नरेबिलिटी का मतलब समझते हैं आप? 7 वल्नरेबिलिटी का मतलब है कि पूरी छावनी बनी पड़ी है भाई। अब ये क्यों होता है? देखो, जो ये google chrome है ना, ये ऐसी थर्ड पार्टी की बहुत सारी ऐसी प्लगइन्स और ऐसे बहुत सारे ए पी आईज़ को इस्तेमाल करता है थ्री डी गेम्स को रन करने के लिए, थ्री डी एप्लीकेशन को रन करने के लिए, device sharing system A P I, Ozone browser switcher, bookmarks, developer tools, file manager, और इसमें कुछ एच टी एम एल के भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो A P I third party इस्तेमाल की गई हैं। बहुत सारी, मतलब पूरी लिस्ट लगा रखी है, क्या क्या एंगल डिवाइस, स्विफ्ट शेडर, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आसान भाषा में कहें कि थ्री डी एनिमेशन को चलाने के लिए, किसी थर्ड पार्टी सर्विस की उसमें इंटीग्रेशन के लिए, ये सारी चीज़ें। अब ये जो वल्नरेबिलिटी है ये सिर्फ विंडोज़ को ही इफेक्ट नहीं करती है गाइस, विंडोज़, मैक और इवन लिनक्स को भी करती है। सो बहुत सीरियस है। मैं हटाने वाला google chrome अपने डिवाइस से, तो बोले सागर भाई google chrome इस्तेमाल नहीं करें, भारत सरकार ने भी बोल दिया है कि अपग्रेड करो, और अगर अपग्रेड नहीं हो रहा है, बहुत लोगों में पता है क्या प्रॉब्लम आ रही है कि google chrome को अपग्रेड करने जाते हैं ना, अपडेट करने जाते हैं तो वो नहीं होता। गाइज ऐसा हो रहा है, मेरे पास बहुत सारे स्मार्टफोन है, उसमें बहुत सारे स्मार्टफोन में ऐसा हो रहा है कि मैं google chrome को अपडेट करना चाह रहा हूं पर वो हो नहीं रहा है। तो करें क्या ऐसे में? तो सबसे सिंपल है कि आप अपने google chrome को डिसेबल कर दो गाइज। यस, उसे डिसेबल कर दो अगर वो अपडेट नहीं हो रहा है, क्योंकि अगर वो अपडेट नहीं हो रहा है तो लिटरली आप अपने फ़ोन में एक ट्रोजन लेके घूम रहे हो, क्योंकि 30 वल्नरेबिलिटी और 7 हाई अलर्ट, एकदम हाई लेवल वाली है। और खुला मतलब आपका फ़ोन ऐसा समझ लो कि मार्केट में आपने खुला रख दिया है चैट ऑन करके, इस तरह से है यार। तो अब करें क्या? आप दूसरा ब्राउज़र इस्तेमाल कर सकते हो, आप चाहें तो ब्रेव ब्राउज़र इस्तेमाल कर सकते हो, काफ़ी मॉडर्न अच्छा ब्राउज़र है। अब खुद यूट्यूब पर उसके ऐड आते हैं और वाकई में अच्छा है, प्राइवेसी को लेके और वो सारी चीज़ें लेकर बहुत अच्छा है। और बहुत सारे ब्राउज़र हैं, आप ये एज इस्तेमाल कर सकते हो माइक्रोसॉफ्ट का, ऐसे बहुत सारे हैं।
आप उन्हें इस्तेमाल कीजिए। और अगर आप एप्पल डिवाइस यूज़ करते हो, एप्पल आईफोन है, Safari is a good browser as well, so आप वो इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये मुझे बताना था भाई कि बहुत रिस्क चल रही है। तो करना क्या है, google chrome को खोल लो, राइट कॉर्नर पे जाओ, थ्री डॉट होते हैं ना, वहाँ पर टैप करो, ड्रॉप डाउन मेन्यू मिल जाएगी, सेटिंग पे जाओ और सेटिंग पे जाओगे, हेल्प पे जाओगे एंड अबाउट google chrome पे जाओगे तो वहाँ पर आपके google chrome का वर्जन आपको पता चल जाएगा। मैं वंस अगेन मैं फिर से दोबारा बोलना चाहूँगा, one zero one point zero point four nine five one point four one, अगर ये है, इससे नीचे है तो भाई फिर आप कर लो, बहुत सीरियस इशू है। तो गाइज़ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, ये अपडेट अच्छा लगा होगा। भारत सरकार की तरफ से और कोई भी चीज़ आती है तो मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा। इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें गाइज़, ऐसे मैं इंपॉर्टेंट अपडेट्स लेकर आता रहता हूँ। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.